नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग सभी ठीक होंगे। आज हम बनाने वाले हैं आम का अचार। अचार बनाने के लिए यहाँ पे हमने डेढ़ के जी से ज़्यादा खट्टे वाले आम ले लिए हैं, जिसका अचार बनाते हैं हम। तो आम को हमने पहले ही धो लिया था, हमने वीडियो नहीं बना पाई है। आधा घंटे के लिए हमने रख दिया था तो ये अच्छे से सूख गए हैं, इनमें पानी बिल्कुल भी नहीं लगा है। अब हम नाइफ की सहायता से इस तरीके से काटेंगे। यहाँ पे हम आम को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। आप चाहें तो एक आम के चार टुकड़े भी करके डाल सकते हैं अचार को। आप जैसे भी रखना चाहते हो आप उस तरीके से काट लें। आम की गुठली को हमने साइड कर दिया है और जो नीचे वो पतली पतली परत होती है वाइट कलर की, वो हम हटाते जाएँगे, वो हमें नहीं रखनी है। जो ये गुठली के नीचे वाइट परत होती है फ्रेंड्स, तो उसको हमें ज़रूर हटाना है। इससे क्या है, जल्दी आम का अचार ख़राब नहीं होता है। आप एक साल के लिए कैसे भी आराम से स्टोर करके अचार को रख सकते हैं। तो आम को हमने काट लिया है, अब हम धोएँगे नहीं क्योंकि हमने पहले ही धो लिया था और पंखे के नीचे हमने रख दिया है। अचार मसाला बनाने के लिए आधा करछली मेथी दाना लिया है, आधा करछली काली मिर्च, आधा करछली हमने अजवाइन ले ली है, आधा करछली हमने जीरा ले लिया है और आधा करछली सौंफ ले ली है। सात सूखी लाल मिर्च और एक छोटी चम्मच हमने सरसों के दाने लिए हैं। फ्रेंड्स, आप कहेंगे इतने से सरसों के दाने हम दुकान पे गए थे, हमें नहीं मिले हैं। आधा करछली आप पीली वाली सरसों डाल लीजिएगा और आधा करछली आप काली वाली सरसों डाल लीजिएगा भूनते समय और आधा करछली मुगरेला डाल लीजिएगा। तो चार मिनट के लिए हमने भून लिया है और प्लेट में हमने मसाले को फैला दिया है। जब तक मसाला ठंडा हो रहा है हमने कढ़ाई में सरसों का तेल डाल दिया है। सौ ग्राम हमने तेल डाल दिया है अचार के हिसाब से। तो मिक्सर जार में हम मसाले को अब डालेंगे जब तक तेल गर्म हो रहा है और हम दरदरा पीस लेंगे। हमें ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है मसाले को, हल्का सा दरदरा ही रखना है। अचार मसाले को हमने इस तरीके से पीस लिया है। तो अब हम एक प्लेट में चार चम्मच डाल देंगे हल्दी पाउडर, छः चम्मच हम नमक डाल देते हैं और चार चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। इससे कलर बहुत ही अच्छा आएगा अचार में। गैस को हमने तेज कर दिया था और तेल से धुआँ निकलने लगा है। हमें इसी तरीके का तेल चाहिए है सरसों का। तो अब हमने गैस को बंद कर दिया है और कढ़ाई नीचे रख दी है। तो हल्का सा ठंडा हो जाने के बाद हम सबसे पहले तेल में नमक डालेंगे और इस तरीके से एक से दो मिनट के लिए हम चलाते रहेंगे। अब हम डाल देंगे अचार का मसाला और उसके बाद हल्दी पाउडर और मिर्च पाउडर डाल देंगे। अब हम सभी मसाले को तीन से चार मिनट के लिए मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद चार मिनट के लिए ठंडा होने देंगे, गर्म नहीं होना चाहिए मसाला। उसके बाद हमने कटे हुए आम डाल दिए हैं। आम डालने के बाद हम छः से सात मिनट के लिए अच्छे से मिक्स करेंगे। हमें अचार में हाथ बिल्कुल भी नहीं लगाना है, इस तरीके से झरिया की सहायता से मिक्स करना है। और हम आम को डिब्बे में भरेंगे तो चम्मच की सहायता से भरेंगे। फ्रेंड्स, आप इस तरीके से आम का अचार एक बार ज़रूर ट्राई करना, सालों साल तक ख़राब नहीं होगा और आपको खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। तुरंत का अचार हमें बहुत ही पसंद है फ्रेंड्स। अब हमने यहाँ पे एक प्लास्टिक वाला डिब्बा ले लिया है।
तो उसमें भी हम अचार को भर देते हैं। फ्रेंड्स, आज की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो दो डिब्बे में हमने भर लिया है बड़े वाले, और डेली खाने के लिए हमने कांच के डिब्बे में रख दिया है। एक से दो दिन हो जाएंगे फ्रेंड्स, तो आपको इस तरीके से डिब्बे को हिला देना है। फ्रेंड्स, अगर आम के अचार की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो मेरी YouTube channel Mummy Village Rasoi को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।